Hey guys welcome back to our channel Shan auto दोस्तों यामाहा अब इंडियन मार्केट में अपने आर एक्स हंड्रेड के जैसा ही एक और आइकॉनिक मॉडल को रीलॉन्च करने जा रही है आर डी थ्री फिफ्टी जो 80s और 90s के टाइम पे अपने क्लासिक डिज़ाइन और पावरफुल परफॉर्मेंस के कारण काफ़ी पॉपुलर हुआ करती थी। यहाँ तक कि इस बाइक की एक दो मॉडल्स अभी तक इंडियन मार्केट में रनिंग कंडीशन में मौजूद है। फ़िलहाल जिस तरीके से अभी इंडियन मार्केट में मिड रेंज सेगमेंट के रेट्रो लुकिंग बाइकों की डिमांड बढ़ रही है, उस हिसाब से हीरो हार्ले और बजाज ट्रायम्फ के जैसा ही यामाहा भी इस सेगमेंट में कुछ न्यू मॉडल्स को लॉन्च करने वाली है, जैसे कि R D three fifty, R Z three fifty और आर जेड टू फिफ्टी, जिसका ट्रेडमार्क कंपनी ऑलरेडी करवा चुका है। सो, आज के इस वीडियो में हम स्पेशली आर डी थ्री फिफ्टी के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं कि इंडिया में रीलॉन्च के दौरान हम इस बाइक में क्या कुछ एक्सपेक्ट कर सकते हैं, कौन-कौन सी चीज़ों में अपग्रेड किया जाएगा एंड स्पेशली कौन से स्पेसिफिकेशन एंड फीचर्स के कारण ये बाइक रॉयल एनफील्ड की 350 रेंज के साथ कंप्लीट कर पाएगा। बाइक में सबसे पहला चेंज इसके इंजन में किया जाने वाला है, क्योंकि 90s के टाइम पुराने आर डी थ्री फिफ्टी मॉडल एक 347 सीसी की एयर कूलिंग सिस्टम वाली इंजन के साथ आया करता था, जो मैक्सिमम 39 bhp तक की पावर जनरेट करने में सक्षम था with six speed gear box and two stroke parallel twin motor. लेकिन इसके अपग्रेडेड वर्जन में सबसे पहले हमको एक फोर स्ट्रोक वाले बहुत ही ज़्यादा रिफाइंड और रिट्यून्ड इंजन का इस्तेमाल देखने को मिलने वाला है, जिससे बाइक के पावर और परफॉर्मेंस में काफ़ी सारे बेहतरीन चेंजेस देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा बाइक के इक्विपमेंट्स में भी बहुत सी चेंजेस की जाएंगी, जैसे इसके फ्रंट की तरफ आपको एलईडी हेडलाइट दी जाएंगी विथ एलईडी डीआरएल्स, एक all new digital meter console का यूज़ किया जाएगा, सेफ्टी के लिए बोथ एंड पर डिस्क ब्रेक्स के साथ डुअल चैनल एबीएस तो होंगे ही। और यामाहा अपने स्मॉलर सीसी बाइक में भी बहुत से एडिशनल फीचर्स को ऑफर करती है, तो उस हिसाब से इस मॉडल में भी आपको बहुत से प्रीमियम फीचर्स देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि Bluetooth connectivity, traction control, assist and slipper clutch. Bike overall look के मामले में ज़्यादा चेंज नहीं होने वाला है, क्योंकि इसकी जो ओल्ड मस्कुलर क्लासिक डिज़ाइन हुआ करती थी वही लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद है। इसी ओल्ड लुक को मैच करने के लिए बाइक में दिया जाने वाला डिजिटल कंसोल आपको सिंगल सर्कुलर पॉड में देखने को मिल जाएगा। साथ में बाइक के अंदर स्पोक एंड एलॉय व्हील्स दोनों का ही ऑप्शन दिया जाने वाला है। बाइक का हेडलाइट और टेल लाइट राउंड शेप में दिया जाएगा, इंडिकेटर्स वगैरह भी राउंड शेप में ही होंगे, लेकिन ये सभी लाइटिंग्स हैलोजन की जगह एलईडी में ऑफर किया जाने वाला है।
अभी फ़िलहाल कंपनी ने इस बाइक के नाम को ट्रेडमार्क करवाया है, जो आपको लगभग आने वाले आर एक्स हंड्रेड के बाद ही लॉन्च होते हुए देखने को मिलेगा।